हम देख रहे हैं Daily Market Review और कल कल के दिन एक शानदार रिकवरी के बाद मार्केट ने आज भी पॉजिटिव ही नोट दिखाया। 69 पॉइंट प्लस में निफ्टी क्लोज हुई। नमस्कार, मैं अजीत सिंह स्वागत करता हूं आपके चैनल Thakur Capital में। अगर देखा जाए तो हम बात करेंगे कि टेक्निकल चार्ट्स पे किस तरीके से ट्रेड कर रहा है निफ्टी और आगे आने वाले टाइम में निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों कौन से साइड में जा सकते हैं, अप ट्रेंडिंग हो सकते हैं कि डाउन ट्रेंडिंग। एक देखें तो एक साइडवेज जोन में निफ्टी बहुत दिन से ट्रेड कर रहा है। यहाँ पे देखें तो ये अपवर्ड जर्नी थी, अब ये साइडवेज जर्नी है और बहुत दिन से निफ्टी साइडवेज ट्रेड में कर रहा है। कल की अगर बात करें तो कल एक बहुत ही शानदार हैमर टाइप का कैंडल, मतलब हैमर टाइप का कैंडल मतलब, और ये देख सकते हैं कि सेलर ने बहुत एग्रेसिवली कोशिश की निफ्टी को नीचे लेके जाने की और बायर एग्रेसिवली बाई किया और उन्होंने अगर आप देखें तो 15,517 से क्लोजिंग की 15,709, मतलब 200 पॉइंट नीचे से खींचा है निफ्टी को। मतलब यहाँ पे बायर्स ये कहना चाहते हैं कि हम मार्केट को नीचे नहीं जाने देंगे। कल के मूवमेंट के बाद हमको ये समझ में आता है। आज देखें तो आज मॉर्निंग में गैप अप ओपनिंग हुई मार्केट में, जो कल की क्लोजिंग थी वो थी 15,709 और आज की जो ओपनिंग थी वो थी 15,762। तो ये चेक कर सकते हैं तकरीबन 55 पॉइंट मॉर्निंग में निफ्टी गैप अप ओपनिंग हुई, उसके बाद एक नया हाई बनाया और आज एक पॉजिटिव नोट पे बंद किया है निफ्टी ने अपने आप को। उसी के साथ बात करें हम लोग आर्ली कैंडल्स में, तो आर्ली कैंडल्स में ये देख सकते हैं कि एक हायर लो स्टैब्लिश किया था, एक हाई बनाया था, फिर इस लो को निफ्टी ने एग्रेसिवली ब्रेक कर दिया और फिर वापस एक हाई बनाया है। अब जब तक निफ्टी ये हाई ब्रेक नहीं करती, मतलब 15,900 ब्रेक करके ऊपर नहीं जाती और उसके बाद वापस एक हायर लो स्टैब्लिश नहीं करती, हम इसको इतना रिस्पेक्ट नहीं दे सकते जिस मोमेंट को अभी हम लोग देख रहे हैं। ये हम लोग आर्ली टाइम फ्रेम पे बात कर रहे हैं। अगर Daily time frame पे देखें तो Daily time frame पे एक बहुत ही बुलिश कैंडल प्रिंट करके बायर्स ने बता दिया है कि हम डेली कैंडल्स, मतलब जो डेली चार्ट पे जो बायर और सेलर है वो मार्केट को बिल्कुल नीचे नहीं आने देंगे। और आर्ली कैंडल्स पे यहाँ से लेके यहाँ तक का जो टारगेट है उसके बाद ये कितना नीचे आ सकता है ये बताना मुश्किल है। और ये जब नीचे आए और नीचे आने के बाद अपने प्रीवियस लो मतलब 15,513 को ना ब्रेक करे और सस्टेन करे तो हम लोग ये कह सकते हैं कि अभी निफ्टी ऊपर की तरफ जाएगी। उसके पहले सबसे पहले एक ये हाई भी ब्रेक करना जरूरी है जो है 15,900 का। 15,000 का 900 का एक हाई ब्रेक करने के बाद अगर ये नीचे आता है तो हम बाई कर सकते हैं, या इसी लेवल से ये नीचे आता है और ये लेवल्स को ब्रेक नहीं करता है प्रीवियस लेवल मतलब 15,513 को, तो हम लोग एक पॉजिटिव नोट में छोटा सा पोजिशन बनाने की कोशिश कर सकते हैं। हम हमेशा कह रहे हैं कि निफ्टी अपने प्रीवियस हाई को ब्रेक करे, उसके बाद ही हमको कोशिश करनी है कि निफ्टी ने अपने ट्रेंड को कंफर्म किया। उसी के साथ हम लोगों ने डेली चार्ट्स में देखा कि एक अच्छा खासा बुलिश कैंडल बनाया है। वीकली चार्ट्स पे देखें तो वीकली चार्ट्स पे भी सस्टेन कर रही है निफ्टी अपर लेवल पे। ये देख सकते हैं किस तरीके से, किस तरीके से निफ्टी एक साइडवेज जोन में ट्रेड कर रही है। ये जून से, आप जून सात का कैंडल देख सकते हैं जो है 15,566 का लो है और आप देख सकते हैं कि ये 400 पॉइंट 400 पॉइंट के बीच में ही निफ्टी कंटिन्यू ट्रेड कर रही है। मंथली कैंडल की बात करें तो मंथली कैंडल पे अभी निफ्टी 56 पॉइंट प्लस है इस मंथ में। अब बात करते हैं बैंक निफ्टी की। बैंक निफ्टी में देखें तो आज गैप अप ओपनिंग रही, कल की जो क्लोजिंग थी वो थी 34,532 और आज की जो ओपनिंग थी वो थी 34,740। तो ये ये चेक कर सकते हैं 532 और 740, तो तकरीबन 200 पॉइंट गैप अप ओपनिंग रही बैंक निफ्टी में। उसके बाद थोड़ा सा माइनर सा ऊपर गया और फिर नीचे आने के बाद एक ऊपर साइड में ही क्लोजिंग दी है बैंक निफ्टी ने। बैंक निफ्टी में स्ट्रेंथ दिखाया है जिसमें स्टेट बैंक ऑफ इंडिया काफ़ी बेहतर तरीके से ऊपर रहा। उसके बाद आईसीआईसीआई बैंक हम लोग देखें तो आईसीआईसीआई बैंक में काफ़ी स्ट्रेंथ है। उसके बाद हम समझने की कोशिश करें वीकली चार्ट्स पे कैसा लग रहा है बैंक निफ्टी, तो वीकली चार्ट्स पे एक साइडवेज जोन क्रिएट करता हुआ हमको दिख रहा है। यहाँ पे लोग चेक कर सकते हैं कि साइडवेज जोन में ट्रेड कर रहा है बैंक निफ्टी भी, ये हम लोग चेक कर सकते हैं अच्छे तरीके से। अब यहाँ पे देखें तो एक सस्टेन करता हुआ दिख रहा है बैंक निफ्टी। एक 33,908 का एक जो लेवल है वो बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है, यहाँ से 700 पॉइंट नीचे का, और ऐसा लगता है कि बैंक निफ्टी को सस्टेन करेगा वीकली चार्ट्स पे। डेली चार्ट्स पे हम लोग देख सकते हैं कि एक ये स्टॉप लॉस है और ये स्टॉप लॉस के साथ हम लोग बाइंग कर सकते हैं तो वीकली बेसिस पे। आर्ली कैंडल्स की बात करें तो आर्ली कैंडल्स बहुत ही बुलिश लग रहा है। ऐसा लगता है कि आने वाले टाइम में 35,200 ब्रेक करेगा बैंक निफ्टी, जिस तरीके का मूवमेंट बैंक निफ्टी में देखने के लिए हमको मिल रहा है। उसी तरीके से बात करें मंथली कैंडल पे तो मंथली कैंडल पे अभी तक 80 पॉइंट माइनस है बैंक निफ्टी। अब बात करते हैं ईएमएस पे, तो यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग 50 ईएमए को सस्टेन कर रहा है आर्ली कैंडल्स में और एक हायर लो स्टैब्लिश करता हुआ हमको दिख रहा है निफ्टी। देखते हैं आने वाले टाइम में किस तरीके का मूवमेंट दे सकता है। यहाँ पे देखें तो एक फाइव ईएमए के ऊपर क्लोजिंग दी है, थर्टीन ईएमए का एक रेजिस्टेंस लिया है और ट्वेंटी ईएमए के भी ऊपर क्लोजिंग दी है आज निफ्टी ने। यहाँ पे देखो तो थर्टीन ईएमए को टच करके वापस ऊपर आ चुका है, जिस तरीके से प्रीवियसली किया था निफ्टी ने वीकली चार्ट्स पे। मंथली चार्ट की बात करें तो मंथली चार्ट पे भी अच्छी तरीके से अप ट्रेंडिंग है। और बात करें हम लोग आर्ली कैंडल्स पे बैंक निफ्टी की, तो बैंक निफ्टी 200 ईएमए और 50 ईएमए के नज़दीक नीचे है। और यहाँ पे बात करें डेली चार्ट्स पे तो डेली चार्ट्स पे फाइव ईएमए और फिफ्टी ईएमए के नीचे ट्रेड कर रहा है बैंक निफ्टी। बात करें हम लोग वीकली बेसिस पे तो वीकली बेसिस पे थर्टीन ईएमए का सपोर्ट लिया है बैंक निफ्टी ने और मंथली बेसिस पे भी फाइव ईएमए का सपोर्ट लेके अप ट्रेंडिंग है। अब हम लोग समझें पूरा ओवर ओवर व्यू तो निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों जिस तरीके का एक एक्शन दिखा रहे हैं अपने प्राइस में, उससे ऐसा बहुत कम चांस लगता है कि निफ्टी और बैंक निफ्टी बहुत नीचे यहाँ से जा सकते हैं। जिस तरीके के न्यूज़ है कि जो ग्रोथ रेट है इंडिया की 12 परसेंट की जगह 9 परसेंट होगी, एक उसका प्रेशर देखने मिल रहा है और प्राइस अपने आप को डिस्काउंट करके ले ले रहा है फ्यूचर प्रिडिक्शन पे। उसी तरीके से हम लोग ये समझ सकते हैं कि निफ्टी और बैंक निफ्टी में कुछ बहुत बड़ा फॉल आए, ऐसा चार्ट्स को देख के तो नहीं लगता। आइए हम जानते हैं कौन कौन सी कंपनी प्लस रही, कौन कौन सी कंपनी माइनस रही और कौन कौन से शेयर्स में सबसे ज़्यादा ट्रेड हुआ, क्वांटिटी ट्रेड किसमें हुई, वैल्यू ट्रेड किसमें हुई, समझने की कोशिश करते हैं हम लोग एनएसई इंडिया के साइड से। अब देखें सबसे पहले तो 69 पॉइंट प्लस रहा आज निफ्टी, 23 कंपनीज प्लस रही, 27 कंपनियां माइनस रही। बढ़ने वाले शेयर्स में Hindalco, Tata steel, SBI, Bajaj finance और जेएसडब्ल्यू स्टील रहे। गिरने वाले शेयर्स में Maruti, power grid, Bajaj auto, ITC और कोल इंडिया रहे। मोस्ट एक्टिव शेयर्स अगर देखें तो टाटा स्टील, हिंडाल्को, सेल, तत्व चिंतन, टाटा मोटर्स रहे। उसके बाद अगर क्वांटिटी ट्रेड गए तो Idea, SAIL, Zomato, National Avenue और येस बैंक में सबसे ज़्यादा क्वांटिटी ट्रेडेड हुई। तो इस वीडियो को जरूर अपने फ्रेंड और रिलेटिव के साथ भी शेयर करें कि वो भी stock market के मूवमेंट को बेहतर तरीके से समझ सकें। नमस्कार, धन्यवाद।